अभी जो तीन ऑब्जेक्ट दिख रहे हैं इनको सेलेक्ट करके मैं राइट क्लिक से मूव टू कलेक्शन कर रहा हूँ, ठीक है। और इस कलेक्शन का नाम दे रहा हूँ थ्री, ठीक है। और सेम प्रोसेस हम फॉलो करेंगे, हेयर पार्टिकल में जाएंगे, यहाँ पे रेंडर के अंदर इस बार हम कलेक्शन को क्लिक करेंगे, ऑब्जेक्ट को नहीं, और यहाँ इंस्टेंसेस में थ्री। सो अब देखिए ये तीनों ऑब्जेक्ट डिस्ट्रीब्यूट हो गए। बेसिकली सब कुछ चीज़ हम सेम टू सेम करेंगे। पीछे स्केल करना हो तो रेंडर के अंदर हम स्केल कर सकते हैं, ठीक है। इसकी स्केल को रैंडम करना हो तो इसको भी मूव कर सकते हैं हम, ठीक है। और बेसिकली मेरे कहने का मतलब ये था कि आप एक ऑब्जेक्ट नहीं, एक से ज़्यादा ऑब्जेक्ट को भी आप कर सकते हो। और यहाँ पे चिल्ड्रन के अंदर भी आप अलग-अलग चीज़ों को सेलेक्ट करके उसको रैंडम इफेक्ट दे सकते हो। ऊपर आप यहाँ पे वेलोसिटी रोटेशन में आ सकते हो, अगेन रैंडम फेस को पकड़ के इसको स्लाइड करोगे तो आप रैंडमली सब कुछ रोटेट होने लगेगा, ठीक है। सो ये स्कैटर्ड जैसा लगेगा। सो इस तरीके से आप आ, किसी भी चीज़ को स्कैटर कर सकते हो किसी भी प्लेन पे। एक स्कैटर ऑब्जेक्ट करके एड ऑन भी बताया था मैंने आपको पहले, सो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो और ये दूसरी मेथड है जिसका आप यूज़ कर सकते हो।